सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे?
Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी मज़ेदार बर्गर की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले दोस्तों मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो आइए देखते हैं ये बर्गर हम कैसे बनाएंगे। बर्गर बनाने के लिए सबसे पहले हम ये मिक्सिंग बोल लेंगे। इसमें हम डाल देंगे चार मैश किए हुए आलू को। आलू को हमने बॉयल करके उसे गर्म पर ही मैश कर लिया था। आप इसे ग्रेटर में ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन आप इसे ठंडा होने के बाद मैश मत करिएगा, ग्रेटर में ग्रेट ही करिएगा, नहीं तो इसमें गुठलियाँ रह जाती हैं। अब हम इसमें डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग, और साथ ही में हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं एक बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते तो प्याज को आप स्किप कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, एक ग्रेट किया हुआ गाजर डाल देंगे। आप अपने पसंद की इसमें कोई भी सब्जी ऐड कर सकते हैं, बीन्स भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे तीन बड़े चम्मच ब्रेड क्रम्स। हमने यहाँ पर ब्रेड को पीस कर उसका ब्रेड क्रम्स बना लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे one teaspoon red chilli powder. अगर आपके पास रेड चिली पाउडर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। वन टीस्पून चाट मसाला डाल देंगे, वन टीस्पून स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक को हम ध्यान से डालेंगे क्योंकि चाट मसाले में भी नमक पड़ा हुआ है। अब हम सारे मसालों को आलू के साथ में अच्छे से मिला लेंगे और ये हमने मसालों को आलू के साथ में अच्छे से मिला लिया है। मिक्सचर हमारा एकदम रेडी है टिकिया बनाने के लिए। अब हम इसकी टिकिया बना लेंगे। टिकिया बनाने के लिए थोड़ा सा हम आलू का मिक्सचर लेंगे हाथों में और इसको हम देखिए हाथों से दबाते हुए गोल करेंगे। अब इसको हम दोनों हाथ की हथेलियों के बीच में रखकर चपटा कर देंगे और ये हमारी एक टिकिया बनके तैयार हो चुकी है। साइड से इसको हम शेप अप कर देंगे, जो बिखरा हुआ है साइड से ये सही हो जाएगा और ये टिकिया हमारी बनके तैयार है। सेम प्रोसेस से हम सारी टिकिया को बना के तैयार कर लेंगे और ये हमने सारी टिकिया को बना के तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। हमने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच मैदा लिया है। इसमें हम एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर पाउडर ऐड कर देंगे। कॉर्नफ्लोर पाउडर मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक हमने दे दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब इसमें हम आवश्यकता अनुसार पानी डालते हुए हम इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। घोल को हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। घोल हमारा तैयार है। अब हम एक आलू की टिकिया लेंगे। आलू की टिकिया को हम घोल में डिप करेंगे और ये जो हमने ब्रेड क्रम्स बनाकर रखा हुआ है, हम आलू की टिकिया पर इसकी कोटिंग कर देंगे। इससे हमारी जो आलू की टिकिया को जब इसे हम फ्राई करेंगे तो काफ़ी क्रिस्पी बनेगी और सेम प्रोसेस से हम सारी आलू की टिकिया को तैयार कर लेंगे। फिर इन्हें हम डीप फ्राई कर लेंगे।
और ये हमारी सारी आलू की टिक्कियाँ बनके तैयार है। अब हम इन्हें डीप फ्राई कर लेंगे। हमने कढ़ाई में तेल को पहले से रख दिया था गर्म होने के लिए। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें आलू की टिकिया को डालकर फ्राई कर लेंगे। इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, लो फ्लेम पर नहीं फ्राई करेंगे। अगर इसे हम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो हमने जो इसमें ब्रेड क्रम्स की कोटिंग की है वो निकल कर तेल में आ जाएगी और तेल ख़राब हो जाएगा और हमारी टिकिया अच्छे से नहीं सिक पाएगी। इसलिए इसे हम तेज़ आंच में ही फ्राई करेंगे क्रिस्पी होने तक। और ये टिकिया हमारी एक साइड से सिक चुकी है, अब इसे हम टर्न कर लेंगे और टर्न करने के बाद इसे हम दूसरी साइड से भी सिकने देंगे। टिकिया हमारी दोनों साइड से अच्छे से सिक गई है, बढ़िया कलर इसमें आ गया है। अब इसे हम कढ़ाई से अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद हम इसे एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल हो सोख हो जाए। और सेम प्रोसेस से हम सारी आलू टिकिया को फ्राई कर लेंगे। हमने सारी आलू टिकिया को फ्राई करके तैयार कर लिया है। अब इसे हम साइड में रखेंगे। अब हम बर्गर बनाने के लिए बंद को काट कर तैयार कर लेंगे। हमने यहाँ पर ये तीन बंद लिए हैं बर्गर वाले, ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएंगे। हम इसे देखिए नाइफ से दो भागों में काट लेंगे। हम इसे किस तरह से काट रहे हैं आप वीडियो में ध्यान से देखिएगा। बहुत ही ईजिली ये कट जाते हैं, थोड़ा सा सावधानी बरतिएगा टूटने ना पाए। और ये देखिए हमने इसे दो भागों में काट लिया है। सेम प्रोसेस से हम सारे बंद को काट करके तैयार कर लेंगे। और ये हमने सारे बंद को काट करके तैयार कर लिया है। अब इन्हें हम तवे पर सेक लेंगे। बंद को सेकने के लिए हम यहाँ पर बटर का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप इसे घी या तेल में भी सेक करके तैयार कर सकते हैं, पर बटर से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है बर्गर में। और ये हमने सारे बंद को सेक करके तैयार कर लिया है। अब हम बर्गर बनाना शुरू करेंगे। बर्गर बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बंद का पीस लेंगे, इसके ऊपर हम लगा देंगे पिज़्ज़ा सॉस को। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप यहाँ पर टमाटो केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर पिज़्ज़ा सॉस से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। सॉस लगाने के बाद इसके ऊपर से हम बंद गोभी का एक पत्ता सेट कर देंगे। इसके ऊपर से अब हम लगाएंगे आलू की टिकिया जो हमने फ्राई करके रखी हुई है। इसके ऊपर से अब जाएगा चीज़ की एक स्लाइस। चीज़ से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है बर्गर में, इसे आप ज़रूर लगाइएगा। चीज़ आपको मार्केट में ईज़िली मिल जाएगी। इसे लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर से लगा देंगे प्याज और टमाटर के पीस। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा हम लगा देंगे टमाटो केचप, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब इसके ऊपर से हम बंद का दूसरा पीस लगा देंगे और ये हमारा एक बर्गर बनके तैयार हो चुका है। सेम प्रोसेस से हम सारे बर्गर बना के तैयार कर लेंगे। और ये हमने सारे ही बर्गर को बना के तैयार कर लिया है। बर्गर हमारे बहुत ही टेस्टी बने हैं। इससे पहले मैं आपके साथ सूजी आलू बर्गर की रेसिपी को शेयर कर चुकी हूँ। लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहेंगे।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.